Hello friends, welcome to twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Coast Guard की न्यू Recruitment Notification के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये Notification है ज्वाइन Indian Coast Guard में, ये आपके Assistant Commandant पोस्ट के लिए इनवाइट की गई है, जिसमें आप General Duty, commercial pilot licence और टेक्निकल पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं zero two slash two thousand twenty two batch के लिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वैकेंसी या इस Notification से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta dot com पर। वहाँ पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो आप इसमें छः बारह दो हज़ार इक्कीस से सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस तक आवेदन कर पाएंगे। आपको यहाँ पर एज लिमिट मिल जाती है, साथ में वैकेंसीज की डिटेल और यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड रहेगा उसकी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई का लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे यहाँ पर इस फॉर्म को फिलअप प्रोसेस के बारे में, कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, ये Indian Coast Guard का ऑनलाइन पोर्टल है, जहाँ से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म आपके 6 दिसंबर से 17 दिसंबर 2021 तक फिलअप होंगे। यहाँ पर कुछ आपको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, इंस्ट्रक्शंस को आप ध्यान से चेकआउट कर सकते हैं, रीड आउट कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले जेंडर का ऑप्शन है, मेल या फीमेल, आप जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे उससे रिलेटेड आपको जो पोस्ट है वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगी। फीमेल कैंडिडेट के लिए ओनली एक ही पोस्ट है। इसके बाद मेल कैंडिडेट यहाँ पर जीडी के लिए या फिर कॉमर्शियल पायलट लाइसेंस के लिए या फिर टेक्निकल पोस्ट के लिए, जो भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहें वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। और ये सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलता है I agree का, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो ये Online Form है ये स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ से बात करेंगे कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देना होगा कैंडिडेट का नाम और ये पूरा नाम आपको यहाँ पर देना है आपके मैट्रिकुलेशन की मार्कशीट के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपके फादर नेम का और उसके बाद आपका ऑप्शन है आपके मदर नेम का। इसके बाद आपको यहाँ पर देनी है आपकी मेल आईडी। तो फ्रेंड्स जो मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर करेंगे ये आपकी एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए। साथ में आपको यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ देनी है, मतलब डीओबी। अब आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो क्या रहनी चाहिए, तो वो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इसकी Notification में देखने को मिल जाएगा। जैसे जीडी एंड टेक्निकल के लिए आपको एज क्राइटेरिया मिल जाएगा, कॉमर्शियल पायलट के लिए आपको यहाँ पर एज क्राइटेरिया मिल जाएगा। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर छूट मिल जाती है। तो आपको आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो आपको यहाँ पर देना होगा, डेट, मंथ एंड ईयर। तो आपको कुछ इस तरह से यहाँ पर एंटर करना है कि आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, वो आप यहाँ एंटर कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाता है कि आपका एज क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। अब आपकी कैटेगरी जनरल है, एससी है, एसटी है, ओबीसी है, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर अगर आप मैरिड हैं तो आप अनमेरिड या मैरिड सेलेक्ट कर सकते हैं, ईडब्ल्यूएस है तो आप यस या नो कर सकते हैं जनरल कैंडिडेट के तौर पर। इसके अलावा अगर रिजर्व कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर ये ऑप्शन डिसेबल मिलेगा। इसके बाद आपको स्विमिंग आती है, आपकी प्रोफेंसी नेशनल लेवल में स्पोर्ट्स में है या फिर आप वार्ड है कोस्ट गार्ड यूनिफॉर्म पर्सनल्स के जो कि डिजीज है वाइल इन सर्विस, तो आप यस या नो कर सकते हैं। अगर आपके फादर सर्विंग है या रिटायर्ड है डिफेंस से तो आप यस कर सकते हैं। और किस टाइप में है, कोस्ट गार्ड में है, आर्मी में है, एयरफोर्स में है, नेवी में है, आप यस या नो कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका एक ऑप्शन है आपके एड्रेस का, तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एड्रेस देना है और जो ये एड्रेस है ये फ्रेंड्स आपको पूरा लिखना होगा। जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ मेंशन करेंगे। आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, मतलब किस स्टेट के आप निवासी हैं, किस डिस्ट्रिक्ट के आप निवासी हैं, आपका फ्रेंड्स सिटी कौन सा है, इसके अलावा आपका पिन कोड क्या है वो आपको यहाँ देना है और आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर देना है। मैं अभी सैंपल के तौर पर डाटा एंटर कर रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल डाटा है वो आप एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपके एक ऑप्शन है करंट या कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस डिफरेंट है, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो आपका न्यू एड्रेस है वो आप दे सकते हैं अगर ये अलग अलग है तो। अगर ये सेम है तो आप इसे अनटिक रहने देंगे। इसके बाद है चॉइस, सेंटर चॉइस, आपको इनमें से सेंटर चॉइस करना है, चेन्नई, गोवा, कोलकाता और नोएडा, इनमें से कोई भी एक एग्जाम सेंटर आप ले सकते हैं। एनसीसी का कोई सर्टिफिकेट है या फिर आप अपेयर हुए हैं एफएसबी या एसएसबी में, आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन। सबसे पहले है टेन प्लस टू की एंट्री, तो यहां पर आपको देना होगा आपका ईयर ऑफ पासिंग, मतलब आपने इसको कब पास किया है वो आप यहां पर एंटर कर सकते हैं। ये एंटर करने के बाद यहां पर आपको आपका सर्टिफिकेट नंबर देना है, सर्टिफिकेट नहीं है तो अपना रोल नंबर दे सकते हैं। बोर्ड या यूनिवर्सिटीज की आपको यहाँ पर देखिए लिस्ट मिल जाती है, आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है वो आप सेलेक्ट यहाँ से कर सकते हैं। तो आपको मल्टीपल यहाँ पर देखिए ऑप्शंस मिल जाते हैं आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका बोर्ड है। अगर वो बोर्ड नहीं मिलता है, आपका स्टेट बोर्ड है तो आप स्टेट बोर्ड भी सेलेक्ट यहाँ पर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है टोटल मार्क्स, मतलब कितने नंबर्स का आपका ये पेपर हुआ था और कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए उसकी जानकारी आपको देनी होगी। इसके बाद है क्वालिफिकेशन। अब आपके पास क्वालिफिकेशन कौन सी है, बीए, बीएससी, बीकॉम या फिर ग्रेजुएशन है। इनके अलावा अगर यहाँ पर बीए, बीएससी, बीकॉम के अलावा है तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो पोस्ट आपसे यहाँ पर मांगी गई है वो आपका यहाँ पर फुलफिल करना जरूरी है। जैसे जीडी के लिए आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए सिक्सटी परसेंट मार्क्स के साथ, और यहाँ पर मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स अगर आपके पास टेन प्लस टू लेवल में है या मैट्रिकुलेशन लेवल पे है तो आप यहाँ पर तभी एप्लीकेबल होंगे अप्लाई करने के लिए। तो आपको यहाँ पर जो भी इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस दी गई हैं ये आपको फुलफिल करना जरूरी है। आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पर एलिजिबिलिटी कंडीशंस को चेक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस फॉर्म पे आएंगे और यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है आपके पास इनमें से क्या है। नंबर ऑफ ईयर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर है आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपका सर्टिफिकेट नंबर क्या है और आपकी यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूशन का नाम क्या है वो आपको यहाँ देना होगा। अगर इसमें यूनिवर्सिटी नहीं मिलती है तो आप अदर सेलेक्ट कर सकते हैं और अगर मिल जाती है तो अच्छी बात है। तो आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर ये ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना होगा।
इसके बाद है year one, year two and year three. तो आपके जो ईयर वाइज आपके नंबर्स हैं उनकी आपको एंट्री करनी है। अगर सेमेस्टर वाइज है तो आप उनको ऐड कर सकते हैं दो सेमेस्टर को और उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर नंबर्स की एंट्री कर सकते हैं, कितने में से कितने नंबर आपके आए। ये चीज ध्यान रखिएगा कि आपका जो यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है, अगर आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया है टेक्निकल को तो इंजीनियर डिग्री होनी चाहिए, और नहीं आपके पास इंजीनियर डिग्री आप जीडी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके पास किसी भी सब्जेक्ट से कर सकते हैं, पर टेन प्लस टू में आपके पास मैथड फिजिक्स आपके पास होना जरूरी है। तो आपको सेम यहाँ पर एंट्री करनी है, आपने इसको कब पास किया है, आपका सर्टिफिकेट नंबर क्या है, आपका यूनिवर्सिटी क्या है, और इसके बाद आपके नंबर्स कितने में से कितने नंबर्स आपने यहाँ पर गेन किए हैं, तो ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ पर एंटर करेंगे अपने नंबर्स को, और ये एंटर करने के बाद आपकी ओवरऑल परसेंटेज यहां पर आ जाएगी। ऐसे ही अगर आप पीजी डिग्री होल्डर हैं या पीजी डिग्री कर रहे हैं, अपेयरिंग है, तो आप यहां पर टिक कर सकते हैं अपेयरिंग में, और अगर आप पास आउट हैं तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, बाकी आप इसे ब्लैंक भी छोड़ पाएंगे। इसके बाद यहां पर है टेन प्लस टू की एंट्री। अब देखिए टेन प्लस टू में आपको फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स जरूरी है, तो आपको यहां पर इनकी एंट्री भी करना जरूरी होगा कि आपके कितने में से कितने नंबर्स यहां पर आपके आए हैं, वो आप यहां पर दे सकते हैं। इसके बाद है photograph and signature upload. JPG format में आपको अपलोड करना है। फोटोग्राफ का साइज है दस से चालीस के बी, सिग्नेचर का है दस से तीस के बी, जो कि आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और यहां पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है एम्प्लॉयमेंट डिटेल्स। अगर आप सर्विस पर्सनल हैं तो आप यस कर सकते हैं, सर्विस टाइप सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे। कोई अदर सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट में आप काम करते हैं तो उसकी जानकारी दे सकते हैं। यहाँ पर आपको देना है प्लेस, मतलब इस फॉर्म को आप कहाँ से फिल कर रहे हैं। इसके बाद इस सिक्योरिटी कोड को आप यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से डाटा को सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा, एप्लीकेशन एक्सेप्टेड का मैसेज आपको मिल जाएगा और यहाँ पर आपको प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है एक्नॉलेजमेंट का, और अपने एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आप यहाँ से निकालकर अपने पास रख सकते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, प्रिंट एप्लीकेशन से प्रिंट आउट अपने पास सेव करके आप जरूर अपने पास रखें फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जो ये प्रोसेस है assistant commandant zero two slash two thousand twenty two batch के लिए, ये आपकी कंप्लीट हो जाती है। जैसा मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया कि आप इसकी जो डिटेल्स हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर या फिर वीडियो डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.